गाइस, अगर आप इंस्टाग्राम में हमेशा reels अपलोड करते हैं तो इस reels को बनाकर ज़रूर डालें। ये reels इस टाइम ट्रेंडिंग में है तो आप अधिकतर ट्रेंडिंग reels को ही डाला करें। इस reels को कैसे एडिट करना है, आज के इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी एडिटिंग बताने वाली हूँ, तो video को लास्ट तक ज़रूर देखें। और अगर आप हमारे चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि हमारी video अपलोड होने की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप इस video को देख पाएँ। सो हे गाइस, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल Technology smart support में। Without further delay let's get started. इस तरह के reels बनाने के लिए हमको इसके फॉन्ट की ज़रूरत पड़ेगी और इस तरह के फ़ोटो की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम इस वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। इस वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, jungle font के नाम से। तो जब आप उसे ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। उसके बाद अब हम इस तरह से इसे जूम कर लेते हैं और यहाँ पर डाउनलोड लिखा हुआ मिल जा रहा है। डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और फिर यहाँ से इसे डाउनलोड कर लेंगे। अब हमें यहाँ पर इस तरह के फ़ोटो की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, jungle Photo के नाम से। आप जब उस पर क्लिक करके इसे ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। फिर इस पर तेज़ी से टैप करेंगे और फिर डाउनलोड इमेज पर क्लिक करके यहाँ से इस इमेज को डाउनलोड कर लेंगे। तो अब ये दोनों मेरा डाउनलोड हो गया है, फॉन्ट और इमेज। और अब हमें इस फॉन्ट का और इस इमेज का यूज़ करके इस तरह अपने नेम की फ़ोटो को एडिट करना है। बहुत से लोगों ने इस फ़ोटो को पिक्सल लैब ऐप से एडिट करके बताया है, पर हम आपको इस फ़ोटो को Vn app से कैसे एडिट करें ये बताएंगे, जिससे आप बहुत ही आसानी से इस फ़ोटो को एडिट कर लेंगे। तो सबसे पहले आप Vn app को प्ले स्टोर से download कर लें। उसके बाद अब हम इसे ओपन कर लेते हैं। अब प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर न्यू प्रोजेक्ट पर, और अब यहाँ पर हमने जो इमेज को download किया है वो आ जाएगा। तो हम ये वाला इमेज ले लेंगे। अब ओरिजिनल पर क्लिक करके सिक्सटीन रेशियो नाइन को चूज़ करेंगे। तो अब हम इसमें अपने नाम को लिख लेते हैं। तो इसके लिए हम tap to add a subtitle पर क्लिक करेंगे और फिर टेक्स्ट पर।
अब ऐड हेडिंग पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको जो लिखना है वो लिख लें। जैसे कि हम अपना नाम ही यहाँ पर लिख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो एफ एफ लिखा हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऐड फॉन्ट के आगे एडिट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर लेंगे। फिर माई फॉन्ट्स पर आ जाएंगे और यहाँ पर ऐड फॉन्ट पर क्लिक करेंगे। फिर इंपोर्ट फ्रॉम फाइल ऐप पर। और अब अभी हमने जो फॉन्ट को डाउनलोड किया है वो यहाँ पर शो होगा अर्बन जंगल जिप के नाम से, तो हम इसे चूज़ कर लेंगे और फिर इसे यहाँ से कट कर लेते हैं। अब यहाँ पर urban jungle demo के नाम से ये फॉन्ट आ जाएगा, तो हम इसे यहाँ से चूज़ कर लेंगे। उसके बाद राइट के आइकन पर क्लिक करेंगे और फिर इस तरह से इसे थोड़ा बड़ा करके यहाँ पर इस फोटो में इस तरह से एडजस्ट कर लेते हैं। इसे एडजस्ट कर लेने के बाद इसका हम स्क्रीनशॉट ले लेते हैं और इसे इस तरह से कट कर लेते हैं। जितना बड़ा ये फ़ोटो है उतना बड़ा इसे हम कट कर लेंगे। अब मैंने ये फ़ोटो बना लिया है। अब हम इसका video बनाएंगे।
इस video को हम Capcut के Template से बनाएंगे, तो इसके लिए आपके फ़ोन में Capcut app download होना चाहिए। अगर आपके पास Capcut app नहीं है तो सबसे पहले आप इस वाले video को देखकर Capcut app को download कर लें। जब भी आप Capcut app या Capcut के Template से video को बना रहे हैं तो आपको सबसे पहले VPN को कनेक्ट कर लेना होगा। तो मैंने प्ले स्टोर से सिंगापुर VPN दी VPN master को download किया है। आप किसी भी VPN का यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम VPN को कनेक्ट कर लेते हैं और अब हम इस ऐप को ओपन करेंगे। और यहाँ पर सेलेक्ट सर्वर पर क्लिक करेंगे और फिर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर सिंगापुर का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से हम सिंगापुर को चूज़ कर लेंगे और फिर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। तो अब ये मेरा VPN connect हो गया है।
अब हम इसका video बनाएंगे। तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिल जाएगा Capcut Template के नाम से। जब आप उसे ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस शो होगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल कर लेंगे और जो ये पांचवा Template है इस पर आ जाएंगे और फिर यूज़ Template इन Capcut को चूज़ करेंगे।
उसके बाद यूज़ टेम्पलेट पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ से हम उसी फ़ोटो को ले लेते हैं जो अभी हमने स्क्रीनशॉट लिया है। और अब प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे। और अब हम इसे एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो एक्सपोर्ट पर क्लिक करेंगे और फिर एक्सपोर्ट विदाउट वाटरमार्क को चूज़ कर लेंगे। अब ये हमारा video बन गया है और मेरे गैलरी में सेव हो गया है। तो अब हम इसमें म्यूज़िक को ऐड कर लेते हैं। तो हम इस reels को ओपन करेंगे। इस reels का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इस ऑडियो को ओपन कर लेंगे और फिर यूज़ ऑडियो पर क्लिक करेंगे। अब जो अभी हमने reels को बनाया है उसे यहाँ से चूज़ कर लेंगे। अब यहाँ पर ऐड पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट कर लेंगे। और अब यहाँ पर जो भी लिखना है उसे लिख के आप यहाँ से इस reels को शेयर कर लें। जब आप इस reels को शेयर करिएगा तो मुझे टैग करना ना भूलिएगा। मेरे अकाउंट का यूज़र नेम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है। अब हम दिखा देते हैं कि हमारा video कैसा बना है। इसी तरह से आप बहुत ही आसानी से इस तरह के reels को बना सकते हैं। ट्रेंडिंग reels से रिलेटेड मैंने और भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और आगे भी मैं इसी तरह से वीडियोस बनाने वाली हूँ, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि जब भी मैं video को बनाऊँ तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उस video को देखकर अपने reels को एडिट कर पाएँ। मैं अगला reels tutorial कौन सा बनाऊँ आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ।